नमस्कार दोस्तों, आपके लिए आज हम लेकर आए हैं जो रेसिपी वह है हांडी चिकन। हांडी चिकन आपने पहले अगर बनाया है तो ठीक है, नहीं तो कृपया इसे एक बार ट्राई करेंगे। अब बहुत ही आसान विधि में हमने इसे बनाया है। देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और कितना अच्छा रंग निकल कर आया है। बहुत ही इजी मेथड से हमने बनाया है, जो कि आपके सामने आज हम बताने जा रहे हैं, बनाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमने लिया है लगभग एक किलो चिकन, उसे अच्छी तरह से धो लिया है और ये हमने जो मसाले इसमें डाले हैं, इसमें हमने छोटे-छोटे प्याज काट कर डाले हैं, उसे छोटा-छोटा करके डालेंगे। उसकी बात अलग होती है, उसका स्वाद अलग होता है। तो आइए पहले हमने चिकन जो धोया था उसे मैरिनेट कर लेते हैं। उसमें हमने डाला है कुछ पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट दो चम्मच, जीरा और काली मिर्च एक चम्मच, नमक एक चम्मच स्वादानुसार। एक बार और भी हम डालेंगे बाद में, हल्दी पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच और चिकन मसाला एक पाउच हमने इसमें लिया है। और फिर चार चम्मच इसमें हम दही डालेंगे और उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और मिलाने के बाद इसे लगभग 20 मिनट तक हम ढक कर रख देंगे ठंडी जगह पे, और फ्रिज में भी रख सकते हैं और नहीं तो किसी ठंडी जगह पे आप रख लें। और आइए हमने गैस ऑन कर लिया है, उसे चला लिया है और उसका फ्लेम कम कर लेंगे। बहुत ही कम आंच में, लो फ्लेम में ये बनाया जाता है हांडी चिकन। तो हमने हांडी धोकर अभी चढ़ाया है और दूसरी तरफ हमने चढ़ा दिया एक बर्तन में, डब्बू में तेल गरम करने के लिए। चूँकि डायरेक्ट उसमें हम तेल नहीं डालते हैं, बहुत ज़्यादा समय लेता है वो गर्म होने में, तो हम गरम करके डालेंगे। देखिए तेल भी हमारा गर्म हो चुका है, हांडी भी गर्म हो चुकी है। अब हमने तेल को हांडी में डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में हमने फ़ोरन के रूप में लिया है खड़ा धनिया आधा चम्मच, जीरा आधा चम्मच, काली मिर्च सात आठ दाना, लौंग दो, छोटी इलायची दो, बड़ी इलायची एक, दालचीनी हाफ इंच, जावित्री छोटा टुकड़ा, लहसुन आठ दस कलियाँ, तेज़ पत्ता दो, लाल मिर्च चार जिसे कि हम तोड़ कर डालेंगे, और हरी मिर्च दो, उसे भी हम तोड़ कर डालेंगे। बस आधे मिनट के बाद इसमें हम अपना कटा हुआ प्याज डालेंगे, जिसको कि हमने बारीक अच्छे से फाइनली चॉप कर लिया था। और इस प्याज को अब हम तेल में मिला देंगे, पूरे हांडी में तेल आ, लग जाएगा। और फिर इसके बाद लगभग इसे एक मिनट तक फ्राई करने के बाद अब हमने जो मैरिनेट किया हुआ हमारा चिकन है, जिसे हमने 20 मिनट पहले उसमें मसाले को व्यवस्थित होने के लिए रखा था, अब इसमें हम डाल देते हैं। हमने डाल दिया है और एक एक करके पूरा, और इसमें जो मसाले बचे हुए हैं उसको भी हम डाल देंगे, उसे वेस्ट नहीं करेंगे। और फिर इसे हम मिला लेते हैं, फैला लेते हैं। और फैलाने के बाद इसे हम ढक देंगे और ढककर लगभग 10 मिनट तक पकाएंगे उसी लो फ्लेम में। और देखिए 10 मिनट के बाद इसका कलर चेंज हो चुका है। हमने मसाले, अ, कुछ नहीं डाले थे, बाद में जो हम डाल लेते हैं हल्दी एक चम्मच, काश्मीरी मिर्च आधा चम्मच और नमक एक चम्मच, जो कि पहले भी हमने मैरिनेशन के समय डाला था और अब हमने स्वादानुसार इसमें डाल दिया है। आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। और फिर इसे हम मिला लेते हैं। और फिर टमाटर इसमें हम मीडियम आकार का डालते हैं, तीन कटा हुआ, और फिर इसे मिलाकर लगभग, अ, दस मिनट तक हम पकाएंगे ढककर। तो हमने इसे ढक लिया है। अब देखिए दस मिनट के बाद फिर हम इसे देखते हैं। देखिए लगभग फिफ्टी परसेंट कुक हो चुका। बहुत ही लो फ्लेम में हमारा पक रहा है। हाई फ्लेम में कभी नहीं पकाएंगे, नहीं तो वो जलने का खतरा होता है। और ओपन हांडी में मैं पका रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग शिकायत करते हैं कि ज़्यादा देर पकाने पे वो जल जाता है। तो देखिए हमने तेल भी कम डाला था, तो अब हमने इसमें एक चम्मच के लगभग घी डाला है और घी से बहुत अच्छी खुशबू आएगी और बहुत अच्छा, अ, फ्लेवर, बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो अब हमने डाल दिया। अब इसे फिर हम ढक देंगे और ढकने के बाद लगभग दस मिनट तक फिर इसे पकाएंगे। और दस मिनट के बाद फिर देखते हैं, ये लगभग देखिए ऐसा, ये लगभग नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा कुक हो चुका है। इसे हम देख लेते हैं, ये लगभग नाइन्टी फाइव परसेंट कुक हो चुका है, सिज चुका है पूरे अच्छे तरीके से। इसमें लग रहा है कि पानी थोड़ा ज़्यादा है, जो कि प्याज का पानी, हमने ऊपर से पानी नहीं डाला है। अब सूखने के बाद देखिएगा ये पानी थोड़ा सा बचेगा, ग्रेवी थोड़ा सा बचेगा, जिसे आप रोटी और चावल दोनों में खा सकेंगे। देखिए हमने पाँच मिनट के बाद फिर इसको देखा, अब हंड्रेड परसेंट ये कुक हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा, अ, कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और उसे डालकर और थोड़ा आधा चम्मच गरम मसाला भी डालेंगे और फिर ढक देंगे। और ढकने के बाद दो मिनट के बाद गैस बंद कर देंगे। इसे हमने ढक दिया और गैस बंद करने के बाद इसे लगभग ठंडा होने पर चार पाँच मिनट के बाद देखते हैं। ये देखिए एकदम लटपट ग्रेवी हुआ है, न ज़्यादा है न कम है। इसे हम चावल रोटी दोनों में खा सकेंगे। तो लीजिए सर्व करने के लिए तैयार है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही सुपर हांडी चिकन, जिसकी खुशबू ऐसी, स्वाद ऐसा कि दूसरे को भी खिलाने को जी चाहे। तो ये थी हांडी चिकन रेसिपी। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। कृपया एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, सब्सक्राइब करते हुए कृपया बेल आइकॉन भी दबा देंगे, जिससे कि इस पर लोड किए जाने वाले वीडियो की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।